Hello everyone, welcome to all of you. जैसा कि हम जानते हैं सिक्स सेमेस्टर में एक इलेक्टिव सब्जेक्ट आता है। इलेक्टिव सब्जेक्ट के अंदर तीन सब्जेक्ट आते हैं, उसमें से एक मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट जिसका नाम है प्लम्बिंग। आज से हम प्लम्बिंग सब्जेक्ट को स्टार्ट करना है। आज पहला लेक्चर है, आज हम syllabus Disscussion करेंगे। क्या करेंगे भाई? आज हम syllabus Disscussion करेंगे। किसका? प्लम्बिंग का, ठीक है। तो syllabus देखिए, syllabus पूरा आपके पास है। Syllabus Disscussion करने से पहले कुछ चीज़ें समझिए इसके बारे में कि प्लम्बिंग सर सब्जेक्ट कैसा है, इसके अंदर क्या क्या है, मोटा मोटी हम समझ लेते हैं। तो प्लम्बिंग सब्जेक्ट जो है बहुत ही आसान सब्जेक्ट है, बस आपको वीडियो देख लेना है, याद भी करने की जरूरत नहीं है। इतना आसान सब्जेक्ट है कि बस आप वीडियो देखिए, आपको ऑटोमेटिक याद हो जाएगा, है ना। समझा समझाने की गारंटी मेरी है, बस आप वीडियो में बने रहिएगा। दूसरी चीज़ की ये हंड्रेड परसेंट थियरी है और सारा चीज़ आपका देखा हुआ है, क्योंकि प्लम्बिंग में वही पाइपें आएंगे, टोटी आएगा, सिंक आएगा, वॉश बेसिन आएगा, बाथ टब आएगा, टॉयलेट आएगा, बहुत सारे पाइपों के ज्वाइंट आएंगे, यही सारी चीज़ें इसके अंदर आने वाली हैं। तो सारा हम आंखों से अपने देखे हुए हैं, तो आपको समझने में कोई दिक्कत नहीं होगा। वैसे हम समझाएंगे भी अच्छे से, ठीक है। आसान सब्जेक्ट है, बने रहिएगा। और नंबर इससे उठता है, यदि आप लोकल लोकल सब्जेक्ट में अच्छे नंबर उठा लेते हैं तो फिर आपका परसेंटेज अच्छा चला जाएगा। हम आशा करते हैं आप इस बार ऑनर्स लेके आए, ठीक है। तो आज हम शुरू करेंगे syllabus Disscussion. अब syllabus Disscussion करना भी बहुत ज़रूरी है। इससे क्या पता चलता है, इस पूरे सब्जेक्ट की औकात का पता चलता है कि सब्जेक्ट की औकात कितना है। हम आपको बता देंगे syllabus Disscussion करके, फिर आपको पता चलता रहेगा। हम आगे क्लासें पढ़ाते रहेंगे, syllabus Disscussion किए हुए हैं तो आपको पता चलेगा, अच्छा ये टॉपिक पढ़ चुके, अगला टॉपिक ये है, फिर उसके आगे टॉपिक ये, ये टॉपिक बाकी है, इतना टॉपिक बाकी है, बहुत सारी चीज़ें आपका क्लियर हो जाएगा। इसलिए हम syllabus Disscussion कोई भी देखेंगे सब्जेक्ट जब शुरू होता है तो syllabus Disscussion होता है। चलिए देखेंगे, सबसे पहले इसमें आएगा प्लम्बिंग तथा प्लम्बर। क्या आएगा आपका? प्लम्बिंग तथा प्लम्बर। अब प्लम्बिंग क्या है? अब देखिए, अब जो लिक्विड होता है, किसकी बात करें? लिक्विड। लिक्विड में हम मेनली बात करेंगे द्रव का। द्रव मतलब सॉरी, लिक्विड में मेनली बात करेंगे हम पानी का, ठीक है। बाकी द्रव को जब एक जगह से दूसरे जगह तक, भाई पानी को आप, आप ऊपर टंकी में से आप टोटी तक लाते होंगे तो बहुत सारे उसमें पाइपें लगी रहती हैं, फिर वाल्व वगैरह वगैरह वाल्व है ना, वाल्व वगैरह लगा रहता है। तो द्रव को यानी पानी को, मेनली हम पानी पे फोकस करेंगे, एक जगह से दूसरे जगह तक ले जाने के लिए बहुत सारे पाइपों तथा उसके बहुत सारे कंपोनेंट को फिटिंग करने को ही क्या कहते हैं हम लोग, प्लम्बिंग कहते हैं, ठीक है। तो यही हम पढ़ेंगे प्लम्बिंग क्या होता है और प्लम्बर, जो भाई प्लम्बिंग का कार्य करता है उसे क्या कहते हैं हम लोग, प्लम्बर कहते हैं। जो प्लम्बिंग का कार्य करेगा उसे क्या कहेंगे हम, प्लम्बर कहेंगे, ठीक है। आप लोग सुने होंगे। अब इसके अंदर क्या क्या पढ़ना है, सबसे पहले हम परिचय पढ़ेंगे। परिचय मतलब प्लम्बिंग क्या है, अभी हम बता ही दिए कि प्लम्बिंग क्या है। फिर हम पढ़ेंगे प्लम्बिंग सिस्टम, ठीक है। यहाँ टोटली हिंदी आया हुआ है, लेकिन हम क्लासेस दोनों मिक्स लेंगे, है ना, पढ़ाएंगे पूरा हिंदी में, लेकिन आपको पीडीएफ इंग्लिश में भी मिलेगा, ठीक है। तो दूसरा क्या आएगा आपका, प्लम्बिंग सिस्टम। क्या आएगा, प्लम्बिंग सिस्टम, कि इसके सिस्टम क्या क्या है, ठीक है। प्लम्बिंग सिस्टम मतलब जैसे पाइप हो गया, टोटी हो गया, वाल्व हो गया, टंकी हो गया, को जो फिटिंग करते हैं ना, को लगाने के प्रोसेस को क्या कहते हैं हम लोग, सिस्टम कहते हैं, है ना। तो प्लम्बिंग सिस्टम क्या है भाई, टैंक हो गया, टोटी हो गया, वाल्व हो गया, पाइप हो गया। अब बहुत सारी चीजें आपको नहीं समझ आएगी। जैसे हम कहते हैं वाल्व, हम कहेंगे स्टॉप कॉक, हम कहेंगे बॉब कॉक, आपको नहीं समझ आएगी। तो आज हम syllabus disscussion करेंगे। syllabus disscussion पूरे बुक का डिस्कशन करना होता है, तो एक दो वर्ड आपको समझ ना आए तो परेशान नहीं होना। जब हम इसके अंदर घुसेंगे, जैसे मान लिया हम कह दिए उपकरण, आपको उपकरण नहीं समझ आया, उपकरण समझ आता है, एग्जाम्पल ले रहे हैं। जैसे उपकरण हम कह दिए उपकरण, आपको नहीं समझ आया, कोई दिक्कत नहीं। जब इस चैप्टर के अंदर घुसेंगे हम एक एक वर्ड को समझाएंगे, ठीक है। मेरा पढ़ाने का तरीका यही है, हम टाइम लेकर पढ़ाते हैं, लेकिन सब्जेक्ट के अंदर एक एक वर्ड को हम बताते हुए चलते हैं। अब पढ़ के देखिएगा, ठीक है। तो है ना, क्या करें भाई, पाइप हो गया, टोटी हो गया, वाल्व हो गया, को फिटिंग करने को क्या कहेंगे हम लोग, प्लम्बिंग सिस्टम कहते हैं, ठीक है। फिर नल का कार्य के कार्य, नल का कार्य मतलब प्लम्बर, कि प्लम्बर का कार्य क्षेत्र क्या क्या है। ऐसा ना है कि प्लम्बर हो और पैसे के लालच में कह हम इलेक्ट्रिशियन का भी काम कर देंगे, फिर दिक्कत कर देगा, ठीक है, उल्टा सीधा जोड़ देगा। तो भाई प्लम्बर का कार्य क्षेत्र क्या क्या है, ठीक है, प्लम्बर का कार्य क्षेत्र क्या क्या है। फिर क्या आएगा भाई, रजिस्ट्रे रजिस्ट्रेशन यानी पंजीकरण, कि भाई किसको हम प्लम्बर कहेंगे, उसके पास एक आ, मतलब क्या हो, अथॉरिटी के द्वारा मान्यता प्राप्त हो, यानी वो रजिस्ट्रेशन किया हुआ हो, उसके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए, हाँ ये प्लम्बर है, उसी को लेके चले जाना है। नहीं तो बिना सर्टिफिकेट चेक किए लेके जाएंगे तो हो सकता है आपका सामान लेकर भाग जाए। एक एग्जाम्पल दे रहे हैं, ठीक है, है ना। वैसे हम इसको तो कहीं देखते नहीं है, ठीक है। फिर हम पढ़ेंगे सिंबल, कि भाई वॉश बेसिन को किस सिंबल से दिखाते हैं, टोटी को किस सिंबल से दिखाएंगे, सिंक को, देखिए जैसे हम कहें सिंक नहीं समझ आ रहा है तो कोई बात नहीं, हम समझाएंगे इसके अंदर घुसे तो, ठीक है। बाथ टब क्या होता है, फुट फुट बाथ क्या होता है, ठीक है ना। तो इन सबको किस सिंबल के थ्रू दिखाया जाता है। इंजीनियरिंग में मोस्टली हम सिंबल के ही थ्रू लेकर चलते हैं सारी चीजों को, ठीक है। तो हम पढ़ेंगे भाई सिंबल, ठीक है, प्रतीक पढ़ेंगे। फिर कुछ डिफिनीशन, बेसिक डिफिनीशन को शब्दावली लिखा है, बेसिक टर्म पढ़ेंगे, शब्दावली पढ़ेंगे। फिर फर्स्ट एड पढ़ेंगे। फर्स्ट एड मतलब कि भाई प्लम्बर जो है प्लम्बिंग कार्य करेगा तो कुछ चोट लग जाएगा, कोई कुछ थोड़ा सा कट जाएगा, है ना, तो फर्स्ट एड में क्या कर सकते हैं, है ना, प्राथमिक उपचार कैसे कैसे आपको करना है, तो प्राथमिक उपचार के बारे में हम पढ़ेंगे पहले चैप्टर के अंदर, ठीक है।
दूसरा आता है आपका प्लम्बिंग टूल्स एंड इंस्ट्रूमेंट, यानी औजार के बारे में पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? औजार के बारे में। तो सबसे पहले दे रहा है हस्त औजार। हस्त औजार क्या दे रहा है भाई? हस्त औजार दे रहा है। अब हस्त औजार में क्या आ जाएगा? जैसे हा, हाथ से चलाने वाला औजार सब लोग चलाए होंगे, पेचकस चलाए हुए हैं, अरे हथौड़ा चलाए हुए हैं, रिंच, रिंच से कुछ कसे हैं कि नहीं कसे, ऐसे सारे हस्त औजार हो जाएंगे। छेदन है ना, छेदने वाले हम पढ़ेंगे, किससे छेदा जाता है, काटने वाले इंस्ट्रूमेंट को पढ़ेंगे, है ना, सारा इंस्ट्रूमेंट के बारे में, काटने वाला, छेदने वाला, मेजरमेंट करने वाला, टेप वगैरह सब मेजर करते हैं, ठीक है। और अन्य उपकरण और मशीन है, जैसे कि पढ़ेंगे हम, देखेंगे अन्य में क्या क्या आ जाएंगे। चिनाई और बढ़ईगिरी औजार, भाई चिनाई करते समय किस किस इंस्ट्रूमेंट या टूल्स की जरूरत पड़ेगी। बढ़ईगिरी यानी कारपेंटर को किस किस चीज का, अरे कारपेंटर मतलब आरी, कारपेंटर आरी लग रहता है कि नहीं रहता है? रहता है ना, तो वो भी पढ़ेंगे। कारपेंटर कौन कौन सा इंस्ट्रूमेंट या टूल्स यूज करता है, जो कहाँ गया भाई चिनाई, हाँ, जो मिस्त्री होता है कौन कौन सा इंस्ट्रूमेंट, साहुल वगैरह यूज करता है ना, सारा आप जानते हैं, सब आप लोग स्मार्ट बच्चे हैं भाई, ठीक है। कार्य करते समय सावधानियां है ना, क्योंकि कार्य करते समय फोन आ रहा है, हाँ हम जानते हैं किसी इंपॉर्टेंट पर्सन का भी आएगा, लेकिन आप कार्य को खत्म करके ही रिसीव करिए फोन को, है ना। सावधानियां क्या क्या बरतना है, तो कार्य करते समय सावधानियां देखेंगे कि भाई कौन सा कार्य करते समय क्या क्या आपको सावधानियां बरतनी चाहिए, है ना। तो सावधानियां तो हमको हर जगह देखना है। अब आपका एग्जाम आ रहा है, आप भी आप सावधान हो जाइए, ठीक है। आप क्या करिए, पढ़ाई शुरू करिए, ठीक है। थर्ड क्या देखेंगे, पाइप्स एंड पाइप्स फिटिंग, यानी पाइप को देखेंगे और पाइप को जोड़ने के प्रोसेस को देखेंगे। क्या देखेंगे भाई, पाइप देखेंगे और पाइप के जोड़ने को प्रोसेस को हम लोग क्या करेंगे, देखेंगे, ठीक है। इसमें आ जाएगा जल वहन, जल पाइप, ठीक है, यानी पानी मतलब कि पाइप के बारे में बात कर रहा है, जल पाइप यानी वैसा पाइप जो पानी लेकर जाए, ठीक है, है ना, जल वहन, जल पाइप। फिर पाइपों को जोड़ा कैसे जाता है, अब देखिए पाइपों को अलग अलग तरह से जोड़ा जाता है। जैसे प्लास्टिक के पाइप को देखे होंगे, एक दो दो पाइप रहेगा, इसके बीच में एक बड़ा सा पाइप ले जाके सुलेशन लगा करके जोड़ देते हैं, है ना। तो पाइप जोड़, जैसे लोहे लोहे के पाइप में देखेंगे चूड़ी बनाया जाता है, लोहे वाला पाइप में क्या बनाया जाता है मेरे लाल, चूड़ी बनाया जाता है, ठीक है। तो अलग अलग तरह का पाइप जहां जिस तरह के रिक्वायरमेंट है। अब देखिए जैसे कि कोई जमीन के नीचे पाइप है, उस पर लोड पड़ रहा है, तो हम वहां ऐसा ज्वाइंट देते हैं कि लोड पड़े तो थोड़ा बेंड हो जाए, है ना। तो हम देखेंगे सारे जोड़ को कि पाइप में किस किस तरह का जोड़ दिया जाता है। पाइप में चूड़ी काटना, देखिए यहाँ आ गया है कि भाई पाइप में चूड़ी किस इंस्ट्रूमेंट से कैसे और कितना लंबाई का वगैरह वगैरह देखेंगे। पाइप में चूड़ी काटना हम सीखेंगे, ठीक है। फिर मोड़ना, पाइप पाइप को कैसे मोड़ा, जैसे पाइप है इधर से ऐसे लेके जाना है, मोड़ दीजिए। एक पाइप से अधिक शाखाएं निकाल दीजिए, एक पाइप से तीन शाखाएं निकल गए, तो पाइप को मोड़ना हम सीखेंगे और समझेंगे भाई पाइप को कैसे मोड़ा जाता है, ठीक है। फिर आ, फिर पाइप जाल, क्या देखेंगे भाई, पाइप का हम लोग रिंग देखेंगे, क्या देखेंगे, पाइप का जाल, जाल बिछा रहा था ना पाइप का, ठीक है। फिर शाखाएं, शाखाएं मतलब क्या हो गया कि भाई पाइप जो एक, एक होता है मेन पाइप, एक क्या होता है मेरे लाल मेन पाइप, उसे अलग छोटी छोटी पाइपें निकली रहेगा, कोई जरूरी नहीं कि ऐसा ही निकले। तो मेन पाइप में से छोटी छोटी पाइप निकली रहती है, उसे क्या कहते हैं? शाखा। उसे क्या कहते हैं भाई? शाखा कहेंगे, उसे कहेंगे हम लोग शाखा, ठीक है। तो शाखाएं पढ़ेंगे। सुचेतन तथा तथा सुरक्षा सावधानियां। अब सुचेतन का तो नहीं पता मतलब क्या होता है, सुचेतन मतलब होता है सचेत होना, ऐसा होगा, ठीक है। और इसमें भी हम कहेंगे भाई जब पाइप और पाइप का फिटिंग करेंगे तो इसमें क्या सावधानियां बरतना है। ऐसा ना है कि पाइप लगभग एक मोटाई का है तो दूसरे पाइप को गर्म करके घुसा दीजिए, नहीं, गांव में ऐसा होता है ना, एक पर दोनों पाइप लगभग समान है तो एक को गर्म करके घुसा दीजिए फिर खराब हो जाएगा, ठीक है। तो सारी सावधानियां क्या बरतना है इसको भी हम पढ़ेंगे किसमें, पाइप एंड पाइप फिटिंग में, ठीक है। फिर अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट आता है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसको पढ़ेंगे water and waste water engineering में। वाटर सप्लाई सिस्टम क्या है भाई? वाटर सप्लाई सिस्टम। अब वाटर सप्लाई सिस्टम क्या होता है कि भाई वाटर सप्लाई सिस्टम में क्या होता है, जैसे हो गया तालाब, तालाब हो गया, नदी हो गया, है ना, क्या हो गया है, एक तालाब हो गया, नदी हो गया, समुद्र हो गया, कुछ भी हो गया, सोर्स है क्या भाई, पानी का सोर्स। अब यहाँ से पानी क्या किए आप, इकट्ठा किए आप, यहाँ से क्या किए, पानी लेकर आए। अब इसको पी लेंगे? नहीं मेरे लाल, नहीं पी जाएंगे, यदि इस, इसको पिएंगे तो फिर निपट जाएंगे, ठीक है। अब इसको क्या करेंगे, इसको छानेंगे, क्या कर लेंगे, इसको छान लेंगे, क्या कर लेंगे, छान लेंगे, खरपतवार मोटे कंकड़ पत्थर निकाल लेंगे। अभी बड़ी बारीक उसमें जो कण रहेंगे उसको क्या करेंगे, एक टंकी में, एक टंकी में इसको कुछ देर के लिए रेस्ट करा देंगे। अब जो कण रहेगा ना नीचे बैठ जाएगा, इसे कहते हैं अवसादन, सेडिमेंटेशन, इसे क्या कहते हैं, अवसादन। अब जो पानी बचा इस, इसमें क्या करेंगे, इसका फिल्ट्रेशन करेंगे, इसका रोगाणुनाशन करेंगे, उसमें क्या करेंगे भाई, रोगाणु को मारेंगे, उसके बाद उसमें कुछ क्लोरीन मिलाएंगे, बहुत सारी चीजें हम करेंगे और उसके बाद इसको पीने लायक बनाएंगे। इस सारे प्रोसेस को हम कहते हैं वाटर सप्लाई सिस्टम। क्या कहते हैं मेरे लाल, वाटर सप्लाई सिस्टम। तो हमको पढ़ना है कि गंदा पानी को किस किस प्रोसेस से उसको साफ करके पीना है, ताकि हम निपटे ना, ठीक है। चलिए इसमें हम क्या पढ़ेंगे भाई, जल, जल के बारे में कुछ गुण पढ़ेंगे, ठीक है, है ना, कुछ गुण पढ़ेंगे कि भाई जल का पीएच क्या होता है, जल, जल में कितना मतलब कि फ्लोराइड मान है, काम चल जाएगा, क्लोराइड वगैरह वगैरह कितना हम लोग परमिशन दे सकते हैं, ठीक है। फिर जल मांग, भाई एक आदमी को एक दिन में कितने की जरूरत होती है, ठीक है। अब देखिए उसके बाद देखिए उस वाटर सप्लाई सिस्टम में हमको सबसे पहला पढ़ना भी हम लिखे थे जल स्रोत। क्या पढ़ना है, जल स्रोत। अब जल स्रोत दो तरह के होते हैं, एक तो जल जमीन पे मिलेगा जिसे हम कहते हैं जैसे, जैसे तालाब में, नदी में, समुद्र में, नहर में, ये सरफेस वाटर है, इसे हम सतही, देखिए लिखा है ना जल स्रोत हम पढ़ेंगे सतही, कहाँ से पानी हमको मिल रहा है, सतही में सारा हम पढ़ेंगे अभी जो जो नाम लिए। फिर आता है भौम जल। भौम जल मतलब जैसे झरने का, झरना जमीन के नीचे से निकलता है, वो भौम जल हो गया। जमीन के पानी, जमीन के नीचे हम पढ़ाए, एक पढ़ाएंगे इनफिल्ट्रेशन गैलरी।
फिर हम आपको पढ़ाएंगे इन्फिल्ट्रेशन वेल, ये सारे ना सतही जल स्रोत है, ठीक है, ये जमीन के अंदर से निकाला जाएगा, सतही जल स्रोत के बारे में पढ़ेंगे। फिर जल सब, चलिए जल्दी जल्दी समझाते हैं क्योंकि syllabus disscussion में ज्यादा टाइम लग जाएगा। फिर वाटर सप्लाई सिस्टम, अब वाटर सप्लाई सिस्टम क्या होगा, जैसे कि वाटर सप्लाई करना है आपको, तो क्या करिए कि एक ऊंचाई पर ना, ऊंचाई पर जैसे कि एक घर है, वाटर सप्लाई करना है आपको, ठीक है, जैसे कि ये जमीन है, अरे मेरे लाल ये क्या दब रहा है, ये जमीन है, यहाँ घर बना हुआ है, है ना, तेरे घर के सामने प्यारा घर बना, एक घर बना हुआ, तो क्या करिए टंकी ऊपर स्थापित कर दीजिए। अब जो टंकी में, टंकी से पानी आएगा एक ग्रेविटी के थ्रू आएगा, कैसे आएगा भाई, एक ग्रेविटी के थ्रू आएगा। तो वाटर कहाँ गया, जल सप्लाई सिस्टम है, ये क्या हो जाएगा भाई, ग्रेविटी सिस्टम। कहीं कहीं पानी आपको, जैसे कि मान लीजिए कोई पहाड़ी एरिया, कोई पहाड़ी एरिया, कोई पहाड़ी एरिया, अब यहाँ घर है, यहाँ घर है, यहाँ घर है, यहाँ घर है। अब मशीन मान लीजिए यहाँ, मतलब टंकी यहाँ बना हुआ है, अब टंकी से यहाँ कैसे पानी पहुंचाएंगे, अब पंप के थ्रू पहुंचाएंगे। कैसे पहुंचाएंगे, पंप के थ्रू। तो वाटर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में पढ़ेंगे ग्रेविटी सिस्टम, पंपिंग सिस्टम, कहीं कहीं इन दोनों का मिक्स चलता है, उसको भी हम पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए समझ आ रहा होगा ना चीजें, ठीक है, कहाँ गया, हम्म। फिर कह रहा है जल प्रशोधन अवसादन, वही सेडिमेंटेशन की बात कर रहा है। ये किसकी बात कर रहा है भाई, सेडिमेंटेशन की बात कर रहा है कि जल को एक टंकी में क्या करते हैं, शांत अवस्था में रख देते हैं। उससे क्या होता है कि जिस द्रव के अंदर जो कण रहते हैं, जिसका घनत्व पानी से अधिक होता है, वो नीचे जाकर तली पर बैठ जाते हैं, है ना। उसको घुमा फिरा के हिंदी लिख रहा है जल प्रशोधन अवसादन। सेडिमेंटेशन कितने तरह से किया जाता है उसको हम देखेंगे। फिर फिल्ट्रेशन, भाई एकदम महीन कण, एकदम महीन कण को फिल्ट्रेशन छानेंगे, ठीक है। फिर रोगाणुनाशन, अरे आप एक पानी ला, एक, एक नहर से पानी ला रहे हैं, उसमें से सारा कण को निकाल लेंगे तो क्या वो पीने लायक हो जाएगा? नहीं, जब तक उसमें से बैक्टीरिया को नहीं मार, मारेंगे तब तक वो पी नहीं सकता। तो रोगाणुनाशन में हम पैथोजेंस को मारेंगे, नहीं रोगाणु जिससे रोग उत्पन्न होता है उसको निपटा देंगे हम, ठीक है, उसके बाद पियेंगे। फिर आता है आपका स्टोरेज तथा डिस्ट्रीब्यूशन। भाई पानी को हम कहाँ स्टोर करके रखेंगे, ऐसा थोड़ी है नदी से लेके आएंगे घरों में कह देंगे लो भाई लूट लो, ऐसा नहीं है। उसको पहले हम स्टोर करेंगे और अपने हिसाब से देते रहेंगे, है ना। तो स्टोर कहाँ करेंगे, अरे पानी की टंकी ओवरहेड टैंक बनाया जाता है कि नहीं, तो हम क्या करेंगे, हम लोग हम लोग क्या कर पढ़ेंगे भाई भंडारण तथा वितरण कैसे होता है। तो भंडारण सबसे पहले टंकी को पढ़ना है। हो सकता है आप बहुत ऊंचाई पर ले जाकर हेड वाटर टैंक बना दें, हो सकता है आप जमीन के नीचे गड्ढा खोद करके टैंक बना दें, ठीक है, पढ़ेंगे हम। फिर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, अब डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम हम पढ़ेंगे कि अब पढ़े होंगे, हम कह रहे हैं water and waste water engineering पढ़े होंगे, tree system, ring system, grid system, radial system. नहीं पढ़े हैं तो हम पढ़ाएंगे। ये सारा क्या होता है भाई, डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम होता है। Tree system, ring system, grid system और रेडियल सिस्टम। जो हेड वाटर टैंक से पानी जाता है घरों में ना, वो रेडियल सिस्टम से मैक्सिमम जाता है, ठीक है, पढ़ेंगे डिटेल में। फिर जल पंपन, भाई पानी को पंप करके ऊपर चढ़ाना जल पंपन हो जाएगा। फिर फिटिंग करना है, पाइपों का लेआउट, क्या पढ़ना है भाई, लेआउट ऑफ पाइप पढ़ना है। क्या हो जाएगा आपका लेआउट, पाइप का लेआउट। लेआउट और, और डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम लगभग में सेम ही मिलेगा आपको, ठीक है। लेआउट और डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम क्या मिलेगा, लगभग में सेम मिलेगा। फिर वाटर हम प्रेशर देखेंगे कि भाई वाटर कितना प्रेशर से आ रहा है, उसी के हिसाब से हम पाइप भी तो रखेंगे। ऐसा ना हो प्रेशर ज़्यादा आ रहा हो और पाइप क्या कहो कमज़ोर हो तो पाइप फाड़ दे, है ना। तो हम प्रेशर, वाटर का प्रेशर हम जानते हैं, हमको जानना है कि भाई कितना प्रेशर से पाइप में पानी आ रहा है आपका, ठीक है। फिर जल नियमन साधित्र यानी अप्लायंस, भाई क्या है कि छोटे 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 कंपोनेंट यूज होते हैं। क्या होता है, छोटे छोटे कंपोनेंट यूज होते हैं। किसमें भाई, जैसे कि हम्म जैसे कि हम कह दें, जैसे कि हम कह दें, ये देखिए ये पाइप गया, यहाँ से पाइप यहाँ गया, यहाँ से पाइप यहाँ गया। अब बताइए कौन सिस्टम है। देखिए ये बहुत, ये सब पाइपें हैं, जो लाल कलर दिख रहा है ना, सब पाइपें हैं। अब बताइए यदि यहाँ का पाइप खराब हो जाए, यहाँ का पाइप खराब हो जाए तो क्या, कैसे इसको चेंज करेंगे, कैसे चेंज करेंगे? तब हर जगह अपना हर जगह वाल्व लगाया जाता है। वाल्व क्या होता है भाई, वाल्व देखिए वाल्व, और वाल्व कई तरह का होता है। ये जो सुग्गा कलर का है ना, ये वाल्व लगा दिए हम, क्या लगा दिए भाई, ये वाल्व लगा दिए, ठीक है, वाल्व लगा दिए। अब जहां भी हमको चेंज करना रहेगा, ये छोटे हम बनाए, ठीक है, वहां का वाल्व बंद, जैसे कि यहाँ का पाइप चेंज करना, अरे इधर से वाल्व बंद कर दीजिए, इधर से वाल्व बंद कर दीजिए, इसको निपटा दीजिए, कुछ भी कर दीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। वाल्व मतलब अब टंकी पर होता ना, वाल्व को बंद करते थे, नीचे कुछ भी खोलिए कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो वाल्व, ठीक है। तो मतलब पानी का जब सप्लाई किया जाता है, क्या किया जाता है भाई, आ, पानी को जब सप्लाई किया जाता है तो कौन कौन छोटे छोटे कंपोनेंट अप्लायंस में आ जाएगा। इसे हम कह सकते हैं वाटर रेगुलेटरी अप्लायंस, ठीक है, रेगुलेटरी, रेगुलेट करने में जरूरी है, रेगुलेट करने के लिए हमारे लिए, रेगुलेट करने के लिए जरूरी है। इसमें वाल्व, अब वाल्व कई तरह का होता है, चेक वाल्व, प्रेशर वाल्व, अरे लिखा होगा वाल्व, जैसे sluice valve, check valve, air relief valve, pressure relief valve, फिर क्या हो गया भाई, अग्निशमन वाल्व, ठीक है, फिर जलाघात वाल्व, ठीक है, वाटर, वाटर हैमर, है ना। पानी पाइप में से पानी जाता है, पाइप में से पानी जाता है, अचानक से वाल्व को बंद करेंगे ना तो जो पानी होता है इस पर प्रेशर लगाता है, उससे बचने के लिए हम एक वाल्व का यूज करते हैं जिसे कहते हैं वाटर प्रेशर वाल्व। क्या कहते हैं मेरे लाल? वाटर प्रेशर वाल्व, ठीक है। फिर स्टोरेज की बात करेंगे, जल भंडारण की बात करेंगे, आवश्यकता क्या है, घरेलू जल भंडारण टंकी की बात करेंगे, इसका इसका हम फिटिंग कर देखेंगे, ठीक है ना। घर में क्या देखेंगे हम, फिटिंग देखेंगे। फिर पाइप को बिछाना सीखेंगे, क्या सीखेंगे भाई, समझेंगे, सीखेंगे, सारी चीजें करेंगे कि पाइप को बिछाते कैसे हैं, ठीक है। सबसे पहले खोदते हैं, फिर हम उसका ढलान, यदि ग्रेविटी ग्रेविटी सिस्टम से बिछा रहे हैं तो उसका ढलान देखेंगे, फिर पाइप को फिटिंग लगाते हैं, फिर भरते हैं, पाइप कितना जमीन से नीचे चाहिए, उसके ऊपर कितना से अधिक लोड नहीं आना चाहिए, सारी चीजें देखेंगे, ठीक है, है ना। कहाँ गया, हाँ, स्ट्रीट पाइप देखेंगे, फिर बिछाना देखेंगे, प्रोसेस क्या क्या होता है भाई, सबसे पहले गड्ढा खोदेंगे वगैरह वगैरह, प्रोसेस, सावधानियां क्या होती हैं, ठीक है। फिर मेंटेनेंस, अरे कोई भी काम होता है तो उसके मेंटेनेंस की आवश्यकता होती है, नहीं तो खराब लगने लगता है। रोज नहाते होंगे ना, रोज नहीं नहाते होंगे, हफ्ते में नहाते होंगे तो मेंटेन कर रहे हैं अपने आप को, ठीक है। तो जल का क्षय, भाई कहीं भी क्षय होगा तो उसको क्या करना है, उसका रिपेयर करना है, इसमें मेंटेनेंस एंड रिपेयर दोनों आ जाएगा, ठीक है भाई। जल का क्षय रोकेंगे, पाइप का कोरोजन ना हो इसके लिए भी हम देखेंगे भाई, फिर उसका हम रिपेयर करेंगे, ठीक है। फिर रेन वाटर हार्वेस्टिंग देखेंगे। रेन वाटर हार्वेस्टिंग क्या होता है कि भाई वर्षा जल को हम क्या करते हैं, उपयोग करने, वर्षा जल को इकट्ठा करके हम ऐसा सिस्टम बनाते हैं कि बारिश के पानी को इकट्ठा कर लें और उसका समय समय पर यूज कर लें, उसे कहते हैं रेन वाटर हार्वेस्टिंग। ऐसा हम waste water and waste water नहीं, waste water and irrigation drawing में पढ़ाए हुए हैं सारी चीज़ें, ठीक है। तो आवश्यकता क्या है इसकी, अरे जहाँ पानी नहीं रहेगा, बारिश का पानी हमारे लिए वरदान साबित होगा, बारिश के पानी को नुकसान न होने दें, हमारे लिए बहुत आवश्यकता है। इसका लाभ क्या है, ठीक है, वर्षा जल की उपलब्धि, ठीक है। फिर संचयन निर्माण, ठीक है, कहाँ कहाँ इसको संचय करेंगे वो हम देखेंगे, ठीक है। फिर ड्रेनेज सिस्टम, अब समझिएगा, अब क्या हमको पढ़ना है ड्रेनेज सिस्टम। अभी अभी तक जो था, अभी तक जो था ना, वो पानी ये नदी से पानी लेकर आए थे, ये क्या है, नदी, ठीक है, नदी से पानी लेकर आए थे अपने घर में, भाई पड़ोसी घर में नहीं, किसके घर में, अपने घर में लेकर। अब बताइए पानी क्या करेंगे, पानी आप यूज करेंगे, अरे पानी क्या करेंगे मेरे लाल, पानी यूज करेंगे। जब पानी, जैसे ही पानी यूज हुआ, ये पानी वेस्ट वाटर बन गया। कौन सा वाटर बन गया, वेस्ट वाटर हो गया। कौन सा वाटर, वेस्ट वाटर। सवेरे सवेरे न्यूज़पेपर आता है ना, जैसे ही अगला दिन आता है वो रद्दी बन जाता है, ठीक है। तो जैसे ही पानी यूज किए, पानी वेस्ट वाटर होगा। आप कहेंगे कि हम पी लेते हैं, कहाँ वेस्ट वाटर, अरे पी, पीते हैं ठीक है, नहाते भी तो हैं, माना इंजीनियर हैं, हफ्ते में तो नहाते होंगे, तो जब नहा रहे हैं तो पानी निकल रहा है, वो गिरा, वो वेस्ट हो गया।
अरे कपड़े धुलते होंगे एक एक महीना पे, तो कपड़े धुलते हैं तो पानी गिराते हैं ना, वेस्ट वाटर हो गया। बाथरूम तो रोज जाते होंगे, फ्लशिंग करते होंगे, वो क्या है, वेस्ट वाटर है कि नहीं। तो जैसे पानी का यूज करते हैं, बर्तन धुलते होंगे, नहीं धुलते होंगे, शादी बात मेरे लाल लड़के सारा बर्तन धुलना ही है, ठीक है, तो वेस्ट वाटर, तो जैसे पानी का यूज करेंगे वो पानी वेस्ट वाटर में बदल जाएगा। अब वेस्ट वाटर को ऐसा नहीं है नदी में ले जाकर तुरंत फेंक देना है, नहीं, जैसे हम नदी से पानी लाकर पी नहीं, पिए नहीं थे क्योंकि अब निपट जाएंगे, इसीलिए इस वेस्ट वाटर को डायरेक्ट हम नदी में नहीं फेंक सकते, नदी नहर में डायरेक्ट हम नहीं डाल सकते। क्यों? अरे नदी में भी तो लोग, लोग नहीं रहते हैं, नदी में भी तो जीव जंतु रहते हैं। यदि दूषित पानी को ले जा करके नदी में फेंक देंगे तो वो निपट जाएंगे, सब मछलियां निपट जाएंगे, फिर कैसे खाएंगे, जलीय जंतु निपट जाएंगे, ठीक है। तो हम वेस्ट वाटर को ले जा करके नदी के, नदी से पीने लायक पानी को लेकर आए, उसे क्या है वाटर सप्लाई सिस्टम। क्या क्या है वाटर सप्लाई सिस्टम। और न, अब वेस्ट वाटर को ले जाकर नदी, अब नदी नहीं, अब जहां भी हमको फेंकना होगा हम फेंकेंगे। एक नदी हम एक एग्जाम्पल ले रहे हैं, हमको जहां हमारे पास, अब कोई ऐसा शहर है जिसके अगल बगल नदी नहीं है, तो क्या पानी का नहीं, वेस्ट वाटर को नहीं फेंकेंगे? कहीं ना कहीं तो ड्रॉप करना ही है, ठीक है। हम देखेंगे कहाँ कहाँ ड्रॉप किया था। अब वेस्ट वाटर को नदी में ले जाते हैं, वे, मतलब वेस्ट वाटर को जब हम फेंकते हैं उसे ही कहते हैं ड्रेनेज सिस्टम। किस किस सिस्टम से हो करके जाएगा, जो सीवरें बने होती हैं, आपके घर में पाइप निकला रहता है वेस्ट वाटर का, ठीक है। अब हम इसमें पढ़ेंगे, अभी हम पी लिए पानी, यूज कर लिए, वेस्ट वाटर हो गया, अब इसको हम नदी में कैसे कैसे फेंकेंगे, उसे ही कहते हैं ड्रेनेज सिस्टम। उसे क्या कहते हैं हम लोग, ड्रेनेज सिस्टम। क्या कहते हैं, ड्रेनेज सिस्टम कहते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं, समझ आ रहा है ना। चलिए एक क्या है भाई, अवशिष्ट निपटान, ठीक है, यानी रिफ्यूज रिमूवल। क्या हो जाएगा आपका, रिफ्यूज रिमूवल, ठीक है। नगर की उत्सर्जित दूषणता, दूषणता मतलब क्या, कुछ नहीं, जब हम यूज कर लिए वो वेस्ट हो गया, उसी की बात कर रहा है, वेस्ट वाटर की बात, मतलब वेस्ट की बात कर रहा है, ठीक है। जो भी, जो भी हम यूज के लिए उसकी बात कर रहा है, ठीक है। फिर निपटान प्रणाली, अब क्या भाई, अब निपटान प्रणाली हम पढ़ेंगे, किस किस सिस्टम से निपटाते हैं भाई, पानी को किस किस सिस्टम से लेकर जाएंगे गिराएंगे। हम बता रहे हैं ना कि उसमें से खतरनाक केमिकल वगैरह को हम निकाल देते हैं। जैसे आप पानी पीने से पहले उसको, उसका पूरा प्रोसेस से गुजारे थे, उसी तरह निपटान करने यानी नदी वगैरह में डालने से पहले उसका निपटान किया जाता है, ठीक है। तो उसका हम सिस्टम देख लेंगे भाई। एक होता है शुष्क, दूसरा होता है जल वहन। एक होता है कि मतलब कि सिर्फ आप, आपका जो सिस्टम होता है, जो मतलब जो नाली पानी को ले जाता है, एक तो सिर्फ घरों का पानी लेके जाएगा नाली, उसे हम कहते हैं ड्राई सिस्टम। उसे क्या कहते हैं, ड्राई सिस्टम। दूसरा होता है कि भाई घरों का पानी तो लेके जाएगा ही जाएगा, अगर बारिश का पानी हुआ तो वो भी लेके जाएगा, उसे कहते हैं हम लोग क्या, जल वहन, ठीक है। उसके बाद हम पढ़ेंगे सीवरेज सिस्टम। देखिएगा सबसे पहले होता है सीवेज, जो आपके घर से गंदा पानी निकला उसे कहते हैं सीवेज। क्या कहते हैं? सीवेज। जो गंदा पानी को लेकर गया उसे कहेंगे सीवर। क्या कहेंगे? सीवर। और इस पूरे प्रोसेस को जो लेके पानी जा रहा है, इसमें सारा प्रोसेस है ना, कैसे कैसे लेके जाएगा, उस सारे प्रोसेस को हम कहते हैं सीवरेज सिस्टम। हमको सारा सिस्टम पढ़ना है, सीवरेज सिस्टम। कि ऐसा ना हो कि डायरेक्ट किस में गिरा दें, कहाँ आपको ट्रैप लगाना, ट्रैप नहीं लगाएंगे तो गंदा बदबू आपके घर में आना लगेगा। सारा सिस्टम लेके चल, लेके चलना है, किस पानी को किस पाइप में पहले डालना है, ठीक है। फिर सीवर खंड की बात करेंगे। Waste water irrigation engineering drawing में हम पढ़ाए थे सीवर, अंडाकार सीवर, गोलाकार सीवर, रेक्टेंगल सीवर पढ़ाए थे कि नहीं पढ़ाए थे? आरसीसी का सीवर। तो सीवर का हम खंड देखेंगे। फिर सीवर को कैसे बिछाया जाता है, परीक्षण देखेंगे, ठीक है भाई। पानी डालिए, जलसा मतलब पानी डालिए, यदि पानी लीक कर रहा है तो यानी वहाँ आपका लीकेज है उसको सुधारेंगे। सीधाई एकदम सीधा है कि नहीं पाइप, ठीक है। फिर धुआं, धुआं या दाब खाई को पाटना। भाई धुआं मतलब क्या है कि उसके अंदर धुआं डालेंगे, जहां धुआं निकलेगा जान जाएंगे वहां लीक कर रहा है, ठीक है। फिर दाब खाई को गड्ढा खोद करके आप सीवर बिछा दिए तो गड्ढे को भरेंगे ना, उसी को कह रहा है कि पाटना, कितना जमीन से नीचे वगैरह होना चाहिए, ठीक है। तो अगला आ रहा है भाई सीवर अनुबंध। क्या आ रहा है भाई? सीवर अनुबंध आ रहा है। अनुबंध मतलब क्या हुआ कि सीवर के क्या क्या अंग हैं, सीवर के अंग क्या क्या हैं। तो सीवर के अंग जैसे होता है प्रवेश सिद्ध, यानी मानुष मोखा, यानी वैसा होल जिसमें आदमी घुसता है और सफाई करता है, इसे कहते हैं मैन होल। ड्राइंग हम पढ़ाए मैन होल का। तो भाई मैन होल क्या होता है, जो देखेंगे आप, आप रोड में जा, रोड पे चलते होंगे शहरों में, तो बीच बीच में एक, एक मिलता है ढक्कन, और ढक्कन को निकालेंगे और उसी में घुस जाएंगे और सफाई करेंगे। तो आदमी को घुसने के लिए, क्योंकि नीचे बहुत बड़ा सीवर गया रहा था, तो उसको घुस करके सफाई करने के लिए बनाया था, जिसे कहते हैं मैन होल। तो कह रहे थे ना सीवर के अंग के बारे में पढ़ेंगे। फिर घुसते समय सावधानियां, उसमें घुसते समय क्या क्या सावधानियां बरतना है कि भाई आपका सर न फूटे तो दिक्कत ना हो, ठीक है। क्या क्या सावधानियां बरतना, सबसे ज्यादा सावधान ये बरतना होता है, चलिए अभी आगे आएगा, ठीक है। फिर पाती छिद्र, अब ड्राप मैन होल, पाती छिद्र मतलब ड्राप मैन होल, हम बताएंगे कि मैन होल कहाँ बनाते हैं, ड्राप मैन होल कहाँ बनाते हैं, ठीक है। फिर सीवरों का अनुरक्षण तथा मरम्मत करना है, उसका देखभाल करना है, और कहीं गड़बड़ है तो उसको हम लोग ठीक करेंगे। इसमें नामकरण है भाई, किसका क्या नाम है उसको आना चाहिए ना, नहीं तो मरम्मत क्या करेगा, कहेगा ये वाला इंस्ट्रूमेंट लाओ जो काला कलर का है, अरे नाम तो आना चाहिए सबका, ठीक है। फिर, फिर क्या है वेंटिलेशन प्रोसेस, फिर क्या है भाई वेंटिलेशन प्रोसेस है, ठीक है। फिर क्या है वेंटिलेशन प्रोसेस, क्या होता है कि दूषित दूषित पानी जाता है ना सीवर में, कैसा पानी जाता है, दूषित पानी जाता है। तो जो दूषित पानी जाता है तो क्या अपने साथ जहरीली गैस मतलब प्रोडक्शन करता है, जहरीली गैस उत्पन्न करता है। तो उसका उसका मतलब सीवर का वेंटिलेशन होना चाहिए कि जहरीली गैस निकल जाए। नहीं निकलेगा तो ड्राप में सॉरी नहीं निकलेगा मैन होल से जो मैन अंदर जाएगा वो निपट जाएगा। तो वेंटिलेशन सीवर का बहुत जरूरी है, ठीक है ना। संवातन चिमनी की बात कर रहा है, देखभाल तथा सफाई करेंगे, उपकरण क्या क्या यूज होंगे, सीवरों में विस्फोटन को रोकना, ठीक है। कैसे, वही वेंटिलेशन नहीं करेंगे तो जहरीली गैस विस्फोट करेगी एक न एक दिन। गैसों की उपस्थिति की जांच, गैस है कि नहीं है, किस तरह का गैस है हम वो भी देखेंगे। कुछ नहीं है, हम देखेंगे भाई सीवर में एक लालटेन लटका देंगे, सीवर में लालटेन लटका देंगे या कोई जलता हुआ कुछ भी लटका देंगे, यदि वो बुझ जाएगा तो उसके अंदर ऑक्सीजन नहीं है, यदि जल रहा है तो ऑक्सीजन है, तो गैसों की जांच हम कर लेंगे, फिर सुरक्षा देख लेंगे, ठीक है। फिर पाइप तथा नल, नलकारी, फिर पाइप प्लम्बिंग की बात कर रहा है, किसकी बात कर रहा है भाई, फिर ये बात कर रहा है प्लम्बिंग की, ठीक है। चलिए उसमें हम उपयुक्त पाइप का चयन करना है भाई, हम उपयुक्त पाइप का चयन करना है। सम मतलब जगह, जैसे कि गर्म पानी जा रहा है, अब कहीं आपको गर्म पानी सप्लाई करना है तो क्या प्लास्टिक का पाइप यूज करेंगे? नहीं, नहीं यूज करेंगे। अब कोई ऐसा लिक्विड जा रहा है जो कि शीशे से रिएक्शन करता है, तो क्या शीशे का पाइप यूज करेंगे? नहीं करेंगे, ठीक है। तो हमको देखना है कि किस तरह का पाइप हम कहाँ यूज करें, ठीक है। फिर सिस्टम देखना है। अब नलकारी सिस्टम क्या होता है भाई, प्लम्बिंग सिस्टम क्या होता है, एकल स्टेक, एकल पाइप, द्विकल पाइप, आंशिक एकल पाइप प्रणाली, ठीक है। मतलब क्या हो गया कि एक पाइप, आपके घर में एक पाइप है, आपके घर में क्या है ना, देखिएगा, आपके घर में एक पाइप है, ठीक है। इस पाइप में क्या कर रहे हैं आप, इस पाइप में आप डाल रहे हैं पानी। अरे पानी मोटा भाई, पानी डालेंगे भाई, देखिएगा पानी डाले, ये कहाँ का पानी है भाई, ये टॉयलेट, टॉयलेट का, मतलब मतलब जैसे यूरिनल पेशाब किए उसका पानी आ गया। यहाँ से क्या आ गया, किचन का, यहाँ से आ गया आपका किचन का, यहाँ बाथरूम का, यहाँ बाथरूम का पानी आ गया, यहाँ टॉयलेट का आ गया, ठीक है। सबका पानी एक ही पाइप से जाता है, इसे कहते हैं, क्या कहते हैं, इसे कहते हैं एकल, इसे क्या कहते हैं, सिंगल पाइप सिस्टम। नलकारी सिस्टम इसे कहते हैं सिंगल पाइप सिस्टम। क्या कहते हैं मेरे लास्ट, सिंगल पाइप सिस्टम। उसके बाद डबल पाइप सिस्टम क्या होता है, डबल पाइप सिस्टम क्या होता है, दो पाइपें होती हैं। डबल पाइप सिस्टम, बस मोटा मोटी बता रहे हैं, दो पाइपें होती हैं। एक पाइप में बदबूदार पानी, जैसे कि टॉयलेट हो गया, यूरिनल का हो गया, पेशाब घर का हो गया, और दूसरे पाइप में बिना बदबूदार, जैसे किचन। क्या किचन से निकला हुआ पानी बदबू करेगा? नहीं। क्या नहाए, नहाते होंगे ना, नहाते तो होंगे, हाँ बाथरूम, क्या बाथरूम का पानी बदबू करेगा? नहीं करेगा। तो वैसा सिस्टम जिसमें बदबूदार पानी को एक पाइप से, बिना बदबूदार पानी को एक पाइप से लेकर जाते हैं, तो उसे कहते हैं हम लोग क्या, डबल पाइप सिस्टम या टू पाइप सिस्टम कहते हैं। और बाकी ये एकल स्टेक क्या है, आंशिक एकल पाइप सिस्टम क्या है, ये तो हम उसी में समझाएंगे आपको, डोंट वरी, ठीक है। चलिए चलिए भाई, फिर क्या है, फिर क्या है, हाँ और, और एक बात, और एक बात कि चलिए बाद में बताएंगे, लाइक कर दिए होंगे हमको पता। वर्षा जल का निकासी कैसे करेंगे, ठीक है, वर्षा जल का निकासी, ब्लॉकेज की सफाई है ना, पाइप ब्लॉक हो गया उसका सफाई करेंगे, देखभाल करेंगे, ठीक है। फिर सीवरेज विहीन क्षेत्रों में मल जल का निपटान, ये तो अभी हम वहां पढ़ रहे थे जहाँ सीवर था, अब मान लीजिए कहीं सीवर ही ना हो तो वहां कैसे निपटान करेंगे, वहां भी तो कोई व्यवस्था होना चाहिए ना भाई पानी को निपटान करने के लिए। तो व्यवस्था क्या है हम पढ़ेंगे। Septic tank, septic tank toilet की टंकी को सेप्टिक टैंक कहते हैं, देखते हैं ना ले घूमते हैं सब शहरों में। सेप्टिक टैंक की सफाई हेतु, अब तो गांव में भी जा रहा है, ठीक है, सेप्टिक टैंक। फिर उसका साइज वगैरह देखेंगे। फिर हम देखेंगे गर्त, मतलब क्या भाई रिसन गर्त, सोकपीट देखेंगे, कैशपुल देखेंगे, नलकारी की मुख्य विधियां यानी प्लम्बिंग की विधियां देखेंगे, समस्याएं निवारण, ठीक है, ऐसे कुछ इंपॉर्टेंट नहीं। अगला देखेंगे हम लोग सैनिटरी फिटिंग। सैनिटरी फिटिंग मतलब स्वच्छता से संबंधित है, है ना, जो कि इंजीनियरों के अंदर नहीं रहता है, स्वच्छता से फिटिंग है, सैनिटरी अप्लायंस, ठीक है। क्लासें यूट्यूब पे पूरा फ्री ऑफ कॉस्ट आएंगे, पूरा आएंगे कंप्लीट सिलेबस, लेकिन कंप्लीट सिलेबस तभी आएंगे जब व्यूज आएगा, ठीक है, नहीं तो दौड़ा दौड़ा पीटेंगे हम। तो सैनिटरी अप्लायंस, ठीक है, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, अच्छा सा अच्छा सा प्यारा सा कमेंट कर दीजिएगा। कमेंट से एनर्जी मिलता है हम लोगों को, और किसी से नहीं मिलता है। कमेंट करके जाइए, लाइक करके जाइए, और शेयर भी ज़्यादा ज़्यादा हमको दिखना चाहिए, हम लोगों को सारा चीज़ें दिखता है। तो अच्छा सा प्यारा सा एनर्जी हमको आए ऐसा कमेंट कर दीजिएगा, तो बड़ा ही करना है, सीधे सीधे हमें कहना चाहते हैं। सैनिटरी फिटिंग मतलब स्वच्छता से संबंधित चीज़ है, जैसे कि बाथरूम, शावर, शावर जिसमें कूद कूद कर नहाया जाता है, शावर, बाथ टब जिसमें लोट लोट कर नहाया जाता है, है कि नहीं। जैसे कि उसके बाद क्या आ जाएगा, टॉयलेट, यूरिनल आ जाएगा, जैसे सिंक आ जाएगा, वॉश बेसिन, हाथ धुलने वाला वॉश बेसिन आ जाएगा, ये सारा स्वच्छता से संबंधित है। तो उसका हम लोग फिटिंग कैसे करेंगे, ठीक है। तो जैसे टॉयलेट का फिटिंग, जैसे कि भाई वेस्ट वाटर हम देखेंगे पाइपें क्या होती हैं, ठीक है। फिर टोटी का फिटिंग देखेंगे, फिर वॉश बेसिन आया ना, वॉश बेसिन, फिर सिंक, बाथ टब, फवारा, फवारा आ गया, फवारा मतलब वही वही क्या कहते हैं वही उसे, शावर, ठीक है। फिर डब वाटर क्लोसेट सीट कहेंगे, फिर फ्लशिंग टंकी है ना, फ्लश कर दीजिए, यूरिनल देखेंगे, फ्यूसेट देखेंगे, पोपो वेस्ट देखेंगे और मिश्रण टोटी देखेंगे। आजकल मिश्रण टोटी का बहुत यूज होता है, ठीक। फिर ट्रेप देखेंगे, आप देखेंगे, आप टॉयलेट जाते होंगे तो उसमें भरा रहता है, उसमें पानी हमेशा भरा रहेगा, है ना। उसमें पानी, हम छोटे थे तो समझते थे भर गया क्या, ऊपर तक पानी आ गया, उसमें पानी हमेशा भरा रहता है ना। तो क्यों भरा रहता है भाई? ऐसा ही तो रहता है। ट्रैप, बहुत तरह का हम ट्रैप देखेंगे। इसमें पानी हमेशा हमेशा इसमें पानी भरा रहेगा। क्या भरा रहेगा इसमें? हमेशा हमेशा इसमें क्या भरा रहेगा भाई? इसमें सब पानी भरा रहेगा। अब क्यों भरा रहता है पानी? इसलिए कि ये तो जाता है सीवर से जुड़ जाता है। ये क्या जाता है, किससे जुड़ता है भाई? सीवर से जुड़ जाता है। अब सीवर से जो गैसें आएंगी, अब सीधे आपके घर में ना घुस जाए, इसलिए गैसें आई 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 आई। अब क्या करेगा, अब अंदर नहीं जा पाएगा, रोक देगा, ठीक है। तो गैसें आपके अंदर नहीं जा पाती है। अब ऐसा नहीं कि टॉयलेट में ही लगा रहता है, नहीं, आप कभी कभी नहाते होंगे, है ना, कभी कभी इंजीनियर कभी कभी ही नहाता है, तो आप आप ना पानी मत गिरेगा। आप आपका जो बना होगा क्या भाई, पानी खींचने वाला जाली लगा होगा ना आपके बाथरूम में, तो जाली में हल्का सा पानी डालेंगे तो आपको कहेगा टप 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 की आवाज आएगा। यानी बाथरूम के नीचे भी लगा है, बाथरूम में है ना, वहाँ भी वहाँ भी लगा है, ठीक। क्या ट्रैप लगा, तो ट्रैप अलग सब जगह लगा दिया जाता है जहाँ से मतलब कि बदबू आने की संभावना होती है। ऐसा नहीं कि टॉयलेट में ही लगा था, नहीं, कई जगह रहता है, ठीक है। ट्रैप पढ़ेंगे। वाटर सील क्या होता है भाई? जितना पानी भरा रहता है उसकी मोटाई को वाटर सील कहते हैं। एग्जैक्ट हम देखेंगे क्लास में, ठीक है। ट्रैप का प्रकार देखेंगे। निरीक्षण मोखा हम पढ़ाए थे वेस्ट वाटर इंजीनियरिंग में। इंस्पेक्शन चैम्बर, मैनहोल का छोटा भाई है ना, मैनहोल का लड़का कह सकते हैं। इंस्पेक्शन चैम्बर पढ़ेंगे, फिर नलवाहिनी, ठीक है। फिर सैनिटरी फिटिंग, जैसे कि वाटर क्लोसेट, मतलब वाटर क्लोज करना है भाई, टॉयलेट सीट के बारे में पढ़ेंगे, यूरिनल के बारे में फिटिंग देखेंगे, बाथ टब देखेंगे, वॉश बेसिन कोई कितना दूरी पर होना चाहिए, दीवार से कितना ऊंचा होना चाहिए वगैरह वगैरह। अन्य फिटिंग देखेंगे, वही स्थिति देखेंगे, चित्र देखेंगे, मानक संख्या देखेंगे, भाई कितना होना चाहिए, एक घर में इतने लोग रहते हैं, इतना टॉयलेट चाहिए, उसका स्थापना देखेंगे, और कुछ नहीं इसमें खास है, ठीक है। उसके बाद आता है आपका हीटिंग सिस्टम इन बिल्डिंग। क्या आता है भाई? हीटिंग सिस्टम इन बिल्डिंग क्या आता है भाई? उष्मा, उष्मा एक तरह की ऊर्जा है वगैरह वगैरह। आप पढ़ेंगे जो हीट में, फिजिक्स में पढ़ेंगे, उसका कुछ थोड़ा सा पोर्शन हम इसमें लेकर आएंगे, उसमें एक तरह का ऊर्जा है। फिर नापन पैमाना, नापन पैमाना हीट को किसमें मेजर करते हैं? जैसे कि जैसे कि उसका पैमाना जूल में मेजर करेंगे, कैलोरी में मेजर करेंगे, किसमें? जूल में, कैलोरी में। फिर आभासी प्रसार गुणांक, हीटिंग है ना, हीटिंग में देखेंगे प्रणाली, भाई सिस्टम क्या क्या है, हीटिंग में देखेंगे भाई इसका सिस्टम क्या क्या है। फिर ताप की इकाइयां देखेंगे, है ना, केल्विन, डिग्री सेल्सियस, आता है कि नहीं आता है। फिर उसमें ऊर्जा धारिता, ताप अंतरण, केंद्रीय तापन, गर्म जल आपूर्ति, गीजर देखेंगे, है ना, गीजर देखेंगे, देखते हैं ना बाथरूम में लगता है, सोलर वाटर हीटर देखेंगे भाई, सोलर आखिर में सूर्य की ऊर्जा से हम लोग पानी को कैसे गर्म करेंगे, एक गीजर तो बिजली से गर्म होगा, ठीक है।
ताप अंतरण यहाँ आया। ताप अंतरण देखिए नाम में ना कुछ आपको लगेगा, लेकिन इसको आप जानते हैं ताप अंतरण, अंतरण मतलब हीट का ट्रांसफर। ताप अंतरण मतलब होता है, अरे याद करिए छः सात आठ में पढ़े पढ़े होंगे चालन संवहन विकिरण, है ना। तो ताप अंतरण होता है आपका चालन संवहन विकिरण, इसको भी पढ़ देंगे। फिर वेंटिलेशन की आवश्यकता क्या है, सुखदायक परिस्थितियां, वेंटिलेशन मतलब कहाँ लगाए कि अच्छा रहेगा। फिर वायु बदल, वही आमने सामने भाई वायु का ट्रांसफर होता रहे, ऐसा ना कि वायु आ जाए आ जाए और बाहर निकलने का कोई माध्यम है ना, तो वायु बदल देखेंगे। फिर सिस्टम देखेंगे, ठीक है। फिर एयर कंडीशनिंग देखेंगे, मुख्य बात है प्रक्रम प्रणाली इकाइयाँ, कक्ष प्रणाली, सेंट्रल प्रणाली, उष्मारोधन पदार्थ, ठीक, उष्मारोधन पदार्थ आप जानते हैं, इंसुलेटिंग मटेरियल की बात हो रहा, ठीक है। तो ये आपका कंप्लीट सिलेबस रहा किसका, प्लम्बिंग का। किसका मेरे लाल, प्लम्बिंग का। क्लासेज आपका यूट्यूब पर आएंगे और टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट है, लेकिन आप इसको लाइक करिए, अच्छा सा कमेंट करिए, बहुत लोगों तक शेयर करिए। बस देखे होंगे हम आपको लगभग मैं आपको, आपको समझा ही दिए कि इसके अंदर पढ़ना पढ़ना क्या क्या सारा कुछ, मतलब कुछ बहुत ऐसा नहीं है कि न्यूमेरिकल है, ऐसा नहीं है बहुत ज़्यादा कंसेप्ट है, हम फिगर दिखा के उसके बारे में समझा देंगे, आपके माइंड में अच्छा बजाएगा। आप जानते हैं मेरा पढ़ाने का तरीका एकदम जीरो लेवल से शुरू करते हैं, इधर उधर की बातें नहीं करते हैं, बीच में थोड़ा हंसी मजाक चलता रहता है, फालतू बातें नहीं करके टाइम तो वेस्ट हम करते ही नहीं हैं, क्योंकि waste of time is crime. यदि आप टाइम का वेस्ट कर रहे हैं तो आप एक क्राइम कर रहे हैं, तो इस बात को याद रखिएगा, एग्जाम भी नज़दीक आ रहा है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले क्लास में, अपना ध्यान रखिएगा, गुड लक।